Gautam Gambhir ने नहीं, Rohit Sharma ने Hardik Pandya को हटाया, Surya कुमार यादव को नया T20 कप्तान बनाया। तो पिछले कुछ दिनों से यह खबर हर तरफ है कि Surya कुमार यादव टीम इंडिया के नए T20 कप्तान होंगे और Gautam Gambhir के कहने पर बीसीसीआई और सेलेक्टर्स ने Surya कुमार यादव को कप्तान बना दिया है। लेकिन अब जो एक नई खबर, बड़ी खबर सामने आई है कि Gautam Gambhir के सिर्फ कहने पर नहीं, टीम इंडिया के वनडे और टेस्ट कप्तान Rohit Sharma के कहने पर बीसीसीआई ने, सेलेक्टर्स ने और Gautam Gambhir ने यह बड़ा फैसला लिया है। और Rohit Sharma ने एक तीर से किए हैं दो शिकार, Surya को कप्तान बनाया और Hardik Pandya, जिन्होंने उनसे मुंबई इंडियंस की कप्तानी छीनी थी, उनको कप्तानी से हटाया। क्या मामला है आपको बताते हैं। तो गंभीर रोहित ने स्काई का नाम आगे बढ़ाया। अब से कुछ दिन पहले तक या कल तक, आज सुबह तक ये खबर आ रही थी कि गंभीर के कहने पर स्काई को नया T20 कप्तान बनाया जा रहा है। लेकिन अब जो खबर सामने आई है वो ये है कि Gautam Gambhir और Rohit Sharma ने दोनों ने मिलकर Surya कुमार यादव के नाम को आगे बढ़ाया है। और अब से कुछ देर पहले ये खबर टाइम्स ऑफ इंडिया ने ट्वीट की है सोर्सेस के माध्यम से, और इस ट्वीट को भी आप देख सकते हैं जो टाइम्स ऑफ इंडिया ने अब से कुछ देर पहले ट्वीट किया। यानी कि आपको बताएं, रोहित के कहने पर हार्दिक की हुई छुट्टी, गंभीर नहीं, Rohit Sharma के कहने पर Hardik Pandya की T20 कप्तानी से छुट्टी हुई। और हमें भूलना नहीं चाहिए, अभी कुछ महीना पहले हार्दिक ने Rohit Sharma की कप्तानी छीनी थी मुंबई इंडियंस वाली, और अब ऐसा लग रहा है कि रोहित ने हार्दिक की T20 कप्तानी एक बार फिर छीन ली है। 2024 वर्ल्ड कप में भी छीनी और एक बार फिर रोहित ने खेल कर दिया है। आगे बढ़ते हैं, स्काई को T20 कप्तान बनाओ, ये कहना है Rohit Sharma का। आप ये कोट देख सकते हैं कि जो सोर्सेज से खबर आई है टाइम्स ऑफ इंडिया ने, उसमें रोहित ने अपना पक्ष रखते हुए यह कहा है कि Surya कुमार यादव को नया T20 कप्तान बनाओ, हार्दिक से बेहतर कप्तान स्काई। Rohit Sharma का यह मानना है कि जो Surya कुमार यादव हैं वो Hardik Pandya से बेहतर T20 कप्तान साबित हो सकते हैं। स्काई नए T20 कप्तान होने चाहिए। जब राय ली गई Rohit Sharma की, तो Rohit Sharma ने मुखर आवाज में अपना पक्ष रखा और कहा कि स्काई को नया T20 कप्तान बनाओ। उन्होंने ऐसा क्यों किया? गंभीर ने रोहित के फैसले को आगे बढ़ाया। तो जब रोहित से फैसला आया, गंभीर तो वैसे भी रोहित और गंभीर के बीच बड़ी अच्छी बॉन्डिंग है, तो गंभीर ने भी कहा ठीक है स्काई को बनाओ। और गंभीर भी स्काई को ही चाहते थे क्योंकि स्काई के साथ उनका एक अच्छा बॉन्डिंग है, दोनों के केकेआर में खेल चुके हैं। और रोहित और स्काई तो वैसे ही मुंबई में इतने सालों से एक साथ खेल रहे हैं, स्काई Rohit Sharma को अपना बड़ा भाई मानते हैं। तो ऐसे में दोनों ने एक साथ मिलकर स्काई को कप्तान बनाया है और हार्दिक को साइड हटाया है। आगे बढ़ते हैं, स्काई होंगे इंडिया के नए T20 कप्तान। अब ये फाइनल हो चुका है और ये 2026 तक स्काई को जिम्मेदारी मिलेगी।
और जैसा मैंने आपको शुरुआत में पहले कहा था, देखिए बड़ा सिंपल सा है कि ये सच है कि रोहित हार्दिक ने एक टीम के साथ खेलकर इंडिया को वर्ल्ड कप जिताया, लेकिन हमें नहीं भूलना चाहिए दो महीने पहले इन सब के बीच में क्या हुआ। ऑन पेपर या ऑन ग्राउंड चीजें अच्छी लगती हैं, लेकिन पीछे मनमुटाव है रोहित हार्दिक के बीच। और अब रोहित ने अपना एक वोट यूज करके, भाई वीटो पावर यूज करके गंभीर के साथ मिलकर बीसीसीआई सेलेक्टर्स को बोला है भाई Surya को कप्तान बनाओ टी ट्वेंटी। और वैसे भी रोहित अभी वनडे कप्तान भी है और टेस्ट कप्तान भी है, और जब नया कप्तान बनाया जाएगा तो रोहित की राय ली जानी थी और रोहित ने स्काई का नाम बढ़ाया है, हार्दिक को टी ट्वेंटी कप्तानी से एक बार फिर हटाया है।